आपका part 9 वीडियो एक चेप्टर का part 9 वीडियो में exercise 18.1 पे है और question number 87 कर दिखाइए कि निम्रकित फनलों के ना तो महत्तम मान है और ना ही नियुमतम मान है चलिए question लेखते हैं हमें दिखाना है कि जो function दिया है इसका ना तो maximum value होगा और ना ही minimum यहां पर e to the power minus x इसे differentiate करते हैं जब differentiate करेंगे with respect to x x के respect में differentiate करेंगे तो यहां से f dash x क्या आएगा तो e to the power x का e to the power x minus x ही होगा और minus x का minus 1 यानि कि minus e to the power minus x इसका differentiation हो जागा तो अब इसके बाद क्या करेंगे अगर हम लोग f dash x बराबर 0 करें f dash x बराबर 0 यानि हो जागा minus e to the power minus x बराबर 0 या हम लोग इसे से लिख सकते हैं e to the power minus x बराबर 0 तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि e का power x बराबर में 0 यहां पर x का ऐसा कोई value नहीं है जिसके लिए e to the power minus x 0 के बराबर हो जाए यह पर कह सकते हैं कि इसके लिए हम कह सकते हैं कि x not belongs to r x का कोई ऐसा real नहीं value है कोई भी real value नहीं होगा जिसके लिए e to the power minus x 0 के बराबर हो जाए यह नहीं का मत्तब एक ते जगा ऐसा कोई भी वास्ने संख्या रखोंगे तो वह 0 के बराबर नहीं होगा यह जानी x r से बिलॉंग नहीं नहीं होगा इसका मत्तब यह हुआ कि therefore लिए सकते हैं कि function f x जो है f x does not does not have have a maximum maximum और minimum value minimum value ठीक है इस f x के लिए e to the power minus x के लिए कोई भी maximum या minimum value नहीं है क्योंकि इसका कोई हमें extreme point ही नहीं आ रहा है कोई भी real extreme point नहीं आ रहा है इसलिसका कोई maximum या minimum value नहीं होगा